2020 और 21 का आम बजट आज सुबह 11 बजे पेश होने वाला है। बतौर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण दूसरा आम बजट पेश करने जा रही हैं। आर्थिक सुस्ती के बीच ये बजट अर्थव्यवस्था के लिए काफी अहम माना जा रहा है। इस बजट में ऑटो, रियल एस्टेट समेत अर्थव्यवस्था को बूस्ट देने वाले अन्य सेक्टर को काफी उम्मीदें हैं। वहीं देश का मध्यम वर्ग टैक्स कटौती की उम्मीद में बैठा है। इस तरह देश के किसान, युवा और महिला वर्ग भी निर्मला सीतारमण से राहत की उम्मीद कर रही हैं। बहरहाल यह देखना अहम है कि इस बार निर्मला सीतारमण के बजट पोटली में क्या खास है और बजट को लेकर देश की जनता को क्या उम्मीदें हैं।
18 परसेंट टैक्स बहुत होता है गुड्स के ऊपर, बेल्ट के ऊपर, पुलिस बेल्ट हो इन सब के ऊपर, इसको भी घटाना चाहिए, क्योंकि चमड़े के ऊपर पाँच परसेंट है और गुड लेदर गुड्स के ऊपर अट्ठारह परसेंट है। और ये सब जो है हाथ का काम है, मशीनरी उसमें इस्तेमाल नहीं होती है, तो उसको सरकार को देखना चाहिए। जीएसटी हमारी मांग है कि अगले बजट में गुड्स के ऊपर जीएसटी को घटाना चाहिए। और यहाँ एक कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट बन रहा है, इसमें गवर्नमेंट को चाहिए कि जो टेंडरी वालों से 25 करोड़ मांगा जा रहा है, इसको माफ़ करके उसको सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर हम लोगों को बना के दे।
तो हमारी गवर्नमेंट से एक मांग है कि अब जो सब्सिडी ख़त्म की थी एक्सपोर्ट में, सबसे पहले तो वो सब्सिडी चालू करें, फिर हम लोग इन लोगों के बराबर आएँ। और दूसरा जो है यहाँ पर जो है लेदर इंडस्ट्री में जो इंफ्रास्ट्रक्चर की मांग की है अभी हम लोगों ने, उस इंफ्रास्ट्रक्चर को गवर्नमेंट को बना के देना चाहिए।
तो हम भी यही आशा रखते हैं सरकार से कि सरकार जो है वो डेड ना करके उन कामों को, जिन कामों को दूसरों ने इसको डिले किया या पूरा नहीं किया, जिसकी वजह से नुकसान हो रहा था, इससे हमको आशा है कि ये पूरा करेगी और देश को और मतलब कि हम सबको, इंडस्ट्रीज़ वालों को, सबको उसका बेनिफिट मिलेगा।
ठीक है, तो आपको बता दें कि बजट से बहुत उम्मीदें हैं लोगों को। ये देख सकते हैं आप बजट से पहले आ, कैसे पूजा अर्चना करते हुए जाने के लिए संसद में आज 11 बजे बजट पेश होना है, आम बजट, और निर्मला सीतारमण अपना दूसरा बजट पेश करने जा रही है। तो हमारे सहयोगी गगन मिश्रा और अमित दुबे जुड़ चुके हैं हमारे साथ। अमित दुबे हमारे साथ दिल्ली से जुड़े हैं, तो वहीं गगन मिश्रा लखनऊ से जुड़े हैं। तो अमित, आम बजट को लेकर लोगों के अंदर काफी उत्साह है, तो वहीं सरकार आम बजट में लोगों को क्या-क्या लाकर देगी?
देखिए, लोगों को उम्मीदें बहुत है, लेकिन जिस तरह मंदी का दौर चल रहा है, हालाँकि कल आर्थिक सर्वे में राष्ट्रपति ने कहा है कि छह से सिक्स और टू सिक्स पॉइंट फाइव यानी छह।
तो ये ये देख सकते हैं आप कि निर्मला सीतारमण जो बजट है उसको लेकर दिखाई दे गई, उनके साथ जो उनकी टीम है जिन्होंने पूरा बजट ये तैयार किया है, करीब महीने भर का समय लगता है इसमें पूरे बजट को तैयार करने में। और ये पूरी टीम आप देख सकते हैं कि पिछली बार की तरह ही जो पहले ब्रीफकेस हुआ करता था, ब्रीफकेस की प्रथा को निर्मला सीतारमण ने ही लास्ट टाइम बजट में खत्म किया था। ठीक उसी प्रकार जो बजट की उनकी पोटली है, या ये कहें कि इसको पोथी भी बोलते हैं, तो ये पोथी अपनी बजट के साथ निर्मला सीतारमण दिखाई पड़ी। अब कुछ ही देर में निर्मला सीतारमण संसद पहुंचेंगी और 11 बजे देश का आम बजट पेश होने जा रहा है। इस बजट से पूरी जनता को, पूरे देश को काफी उम्मीदें हैं, क्योंकि मोदी सरकार 2.0 का ये पहला आम बजट होने जा रहा है। तो ऐसे में मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल में पहले बजट को लेकर जो आम जनता है वो काफी ज्यादा उत्साहित तो है ही, पर उनके मन में यह भी है कि आखिर हमें वो कौन सी सौगातें मिलेंगी जिससे जो इस समय अर्थव्यवस्था डगमगा रही है वो सुधरेगी, और वहीं जो रोजगार है या महँगाई है वो कैसे रोजगार बढ़ेगा और महँगाई कम कैसे होगी। तो इस बजट से काफी उम्मीदें हैं लोगों को, चाहे वो कोई भी तबका क्यों ना हो, ऊपरी तबका हो, निचला तबका हो या मध्य वर्ग का तबका हो, सबको इस बजट से इस बार काफी ज्यादा उम्मीदें हैं। देखने वाली बात यह होगी कि 11 बजे जब ये बजट आएगा तो क्या ये बजट खरा उतर पाएगा आम जनता के विचारों पर, क्योंकि लोगों को इससे इतनी उम्मीदें हैं, तो ऐसे में उम्मीदों पर खरा उतर पाना काफी बड़ी चुनौती होगी इस बजट के लिए। तो ये 2020 और 21 का आम बजट है जिसको लेकर निर्मला सीतारमण जो हमारे देश के वित्त मंत्री हैं वो निकल पड़ी हैं। आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में सीधा कैसे जो गाड़ियों का काफिला है वो लगातार निकल चुका है। निर्मला सीतारमण है, उनके साथ जो उनकी पूरी टीम है, करीब दर्जन भर से अधिक लोगों की ये टीम है उनके साथ, जो पूरी टीम अब निकल चुकी है और संसद में 11 बजे ये बजट पेश होना है। तो वहीं अनुराग ठाकुर ने भी बजट पेश करने से पहले आप देख सकते हैं कि कैसे अपने आवास पर पूजा अर्चना की और उन्होंने भगवान को याद किया और पूजा की, और उसके बाद वो निर्मला सीतारमण के साथ बजट लेकर निकले, जैसा कि अभी आपने कुछ देर पहले पिछली तस्वीरों में देखा था। तो एक बार फिर रुख करेंगे हम अपने सहयोगियों का, अमित मिश्रा और गगन का। तो अमित, क्या कुछ चल रहा है बजट को लेकर लोगों के बीच, क्या गर्माहट है और क्या खुसफुसाहट है लोगों के अंदर?
देखिए, लोग जो है वो सरकार से उम्मीद लगाए बैठे हैं कि सरकार आखिर क्या कुछ करने वाली है जिससे कि निवेश और मांग दोनों में कॉम्बिनेशन बनाया जा सके, और उम्मीद भी है कि निर्मला सीतारमण इसे लेके नया रास्ता जरूर इस बजट में खोल सकती हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज, जिस तरह से कारपोरेट जगत को पिछले सितंबर में छूट दी गई थी और उसके बाद भारत देश ने मंदी से उभरने की कोशिश की थी, तो अब क्या जो बड़े करदाता हैं उन लोगों को यहाँ पे राहत मिलेगी या कोई नया टैक्स स्लैब आज सामने आएगा? तो दूसरी बड़ी चीज की खासतौर पे कृषि क्षेत्र में और ग्रामीण क्षेत्रों में निवेश को लेके वित्त मंत्री एक बड़ा ऐलान कर सकती है, क्योंकि लगातार ग्रामीण और किसान जो है वो सरकार की प्राथमिकता पे रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती सरकार को जो पहले से योजनाएं चल रही, चाहे नल से जल की बात की जाए या प्रधानमंत्री आवास योजना की बात की जाए या स्वच्छ भारत अभियान की बात की जाए, इन इन योजनाओं के लिए जो बजट आवंटित होना है उसमें लगातार कमी होती जा रही है। क्या सरकार उस बजट को पूरा कर पाएगी? क्योंकि टैक्स कलेक्शन भी करना सरकार के लिए बड़ी चुनौती है। और प्रधानमंत्री का खुद का अपना सपना है, जो जिस तरह लगातार प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि 2025 तक देश जो है वो 5 ट्रिलियन की इकोनॉमिक जोन में पहुंच जाए, तो इसे लेके निर्मला सीतारमण भी कुछ यहाँ पे दिखा सकते हैं कि कैसे देश जो है वो 5 ट्रिलियन इकोनॉमिक की ओर अग्रसर होगा। जी
जी अमित, ये तो आपने हाल बताया देश की राजधानी का। अब गगन से जानते हैं प्रदेश की राजधानी का हाल क्या है। गगन, जो प्रदेश में लखनऊ में लोगों के बीच बजट को लेकर क्या चल रहा है और बजट से लोगों को क्या उम्मीदें हैं?
देखिए अभिषेक, आज बजट पेश होना है और आम आदमी की केवल एक ही सरकार से गुहार है कि जनता जो ज़रूरत है उसको भले सस्ता कर दीजिए, लेकिन फिजूल खर्ची जो है उसे महंगा कर दीजिए।
जी।
यानी कि आम जनता जो है, जो मिडिल क्लास की जनता है, उसको केवल सस्ते की कुछ भी हो, चाहे टैक्स हो, चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हो, चाहे वो रेलवे का किराया हो, कुछ भी हो वो सस्ता हो, क्योंकि जिस तरह से पिछली अर्थव्यवस्था जो दर है वो लगातार कम हो रही है, सुस्ती की ओर इशारा कर रही है और जो जीडीपी है वो लगभग एक दशक से नीचे जा रही है। तो यानी कि सरकार के सामने चुनौतियां बहुत ज़्यादा हैं, चाहे वो कि कृषि की क्षेत्र में देखें, चाहे वो टैक्स स्लैब की ओर देखें, चाहे वो मिडिल क्लास की जो सबसे ज़रूरत होती है एक छत, घर की छत, उसकी ओर देखें, तो सबको आशा है कि कम से कम जो टैक्स स्लैब है वो तीन लाख से बढ़कर करीब पाँच लाख तो हो ही जाएगा। चाहे वो सैलरीड जो टैक्स पेयर हो वो भी चाहता है कि अस्सी सी के तहत उन्हें और टैक्स में रियायत मिले, और चाहे होम लोन की बात करो जिसमें दो लाख की तक अब तक छूट मिलती है टैक्स के ब्याज में, अब साढ़े तीन लाख की उनको आशा है कि कम से कम सीतारमन उनकी सुनेंगी और उनको रियायत देंगी। यानी कि जो आम जनता है लखनऊ की, वो बस यही चाहती है कि उसको टैक्स कम पे करना पड़े, घर की छत मिले और जो रोजाना यूज करने वाली सामानें हैं वो सस्ती हों। और सबसे बड़ी बात है जो क्योंकि भारत कृषि प्रधान देश है और कृषि प्रधान देश में अगर कृषि अगर बढ़ेगी आगे तभी देश का विकास बढ़ेगा, क्योंकि मांग लगातार कम हो रही है, बाजार कम हो रही है, बाजार में जो कृषि का सामान होता है वो बहुत कम होता है। इसी के चलते आम जनता और किसान को भी ये आशा है कि उसके लिए भी आ, कि कुछ जो सब्सिडी और सब्सिडी दी जाती है या एमएसपी जो होती है वो बढ़ाई जाएगी और सब्सिडी दी जाएगी, तो जिससे पिछले साल जो बारिश के कारण कृषि काफ़ी बर्बाद हुई थी, किसान काफ़ी बर्बाद हुए थे, उसकी पूर्ति की जाए। इसी के चलते जो उत्तर प्रदेश के किसान हैं, आम जनता है, बस वही कह रहा है कि ज़रूरत को सस्ता कर दे, फिजूल खर्ची को भले महँगा कर दें।
जी गगन और अमित, आप दोनों से पहला सवाल है। गगन, पहले आप जवाब दीजिए कि जैसे कि जो काउंटडाउन है शुरू हो चुका है, बैक टू बैक अब टाइमर शुरू हो चुका है, कुछ ही देर में बजट आ सकता है, तो वहीं दोनों राजधानियों में फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी को लेकर क्या कुछ चल रहा है? जी गगन। गगन, मैं आपसे, मेरा सवाल है कि जैसे कि काउंटडाउन शुरू हो चुका है बजट को लेकर, बजट का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, कुछ ही देर में बजट पेश होगा, तो वहीं फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी को लेकर दोनों राजधानियों में क्या हाल है?
देखिए, लगातार उत्तर प्रदेश की सरकार आम जनता को, प्रदेशवासियों को समझाती आई है और वो भी कोशिश करती आई है कि बताती आई है कि जो मोदी सरकार है वो पहले पहला तो उनकी जो मंशा है पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था की, तो उसके लिए मोदी सरकार लगातार कोशिशें कर रही हैं। उत्तर प्रदेश सरकार भी लगातार ऐसे ऐसे, चाहे वो हम डिफेंस एक्सपो की बात करें या जो जिस तरह से इन्वेस्टर मीट करा रही है कि जिससे जिससे जितना ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर प्रदेश में जो उद्योग लगे, जिससे अर्थव्यवस्था मजबूत हो, उसी के लेकर योगी सरकार लगातार मेहनत कर रही है। लखनऊ में भी मोदी सरकार भी काफ़ी कॉपरेट है योगी सरकार का, तो दोनों सरकार मिलकर उत्तर प्रदेश को कम से कम अर्थव्यवस्था मजबूत करने में जुटे हैं, जिससे क्योंकि उत्तर प्रदेश एक बड़ी मार्केट है। उत्तर प्रदेश अगर मार्केट मजबूत होगी तो देश भी मार्केट काफ़ी उतार आएगा, उतार चढ़ाव उसका उत्तर प्रदेश से काफ़ी मायने रखता है। तो इसी के चलते यहाँ पर अगर लखनऊ की बात करें तो लखनऊ में योगी सरकार ने लगातार ऐसे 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 इवेंट्स कराए हैं जिससे ताकि उद्योग यहाँ पे आए, ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर यहाँ पे आए, जिससे यहाँ पर रोजगार बढ़े, यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है वो भी मजबूत हो, जिससे देश की अर्थव्यवस्था पे थोड़ा सा प्रभाव पड़े।
जी अमित, आपसे भी मेरा यही सवाल है कि देश की राजधानी में फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी को लेकर क्या कुछ चल रहा है, क्योंकि बजट का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, बस कुछ ये कह सकते हैं कि हम चंद मिनट की बात कह सकते हैं, जैसे कि अगर हम देखें तो घंटों की बात है और कुछ ही देर में बजट पेश होगा, तो वहीं फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी का मसला हमेशा उछला रहा है, तो देश की राजधानी में इसको लेकर क्या कुछ चल रहा है? जी अमित।
देखिए, सबसे बड़ी चुनौती है सरकार की कि देश को आर्थिक मंदी से निकालना, जिसकी मैं बात कर रहा था। फाइव ट्रिलियन इकोनॉमिक की जब बात की गई थी तो देश की आर्थिक स्थिति इस तरह की नहीं थी और खासतौर पे खुद प्रधानमंत्री जिस तरह से सामने आ रहे थे, चाहे जीडीपी की बात करें, ऑटो सेक्टर्स की बात करें, रियल सेक्टर्स की बात करें, हर एक में प्रोग्रेस नजर आ रही थी। लेकिन उसके बाद जिस तरह से चाहे वो रियल सेक्टर की बात करें या ऑटो सेक्टर की बात करें, लगातार मांग कम हुई है, कई कर्मचारियों की नौकरी गई है, देश आर्थिक मंदी से जूझा है। तो एक, एक तरह से माना जा सकता है कि एक बड़ा झटका देश को जरूर लगा है। अब इस झटके से पहले उभरने की जरूरत है। और सबसे बड़ी चीज हमारे आर्थिक सूत्र बताते हैं कि इस बार जो है खासतौर पे आवास ऋण और शिक्षा ऋण, इन्हें लेके वित्त मंत्री जरूर अहम अनाउंसमेंट कर सकती है, क्योंकि इससे निवेश बढ़ेगा, जो लोग हैं वो बचत की ओर ज्यादा अग्रसर होंगे, ज्यादा बचत होगी और इससे सरकार को बेनिफिट होगा, रियल एस्टेट भी बढ़ेगा, ऑटो सेक्टर भी बढ़ेगा और खास बात यह कि देश की जो शिक्षा व्यवस्था की सुधार की बात हो रही है वो भी बढ़ेगी। तो जाहिर तौर पे 5 ट्रिलियन इकोनॉमिक के लिए जो बेस बनाना है, बनाया जाना चाहिए, उस बेस पे पहले काम हो रहा है, जिससे कि मंदी जैसे हालातों का सामना देश को ना करना पड़े। जिसकी मैं बात कर रहा था कि लगातार जो है सरकार रास्ते निकालने की कोशिश कर रही है कि कैसे निवेश और व्यय के बीच कॉम्बिनेशन बनाया जा सके। और यही एक बड़ी चीज थी जो पिछली, पिछले सितंबर में कारपोरेट जगत को एक बड़ी छूट दी गई, जिससे लगभग 1 लाख करोड़ के आसपास जो है वो कहीं ना कहीं सरकार को राजस्व जो वसूली, जो राजस्व मिलता है उसमें नुकसान होने की संभावना थी। लेकिन अभी भी सरकार अपने, अपने वादों, अपने इरादों पे अडिग है, क्योंकि अभी भी जो बड़े कारपोरेट टैक्स करदाता है उन्हें और रियायत दी जा सकती है, क्योंकि जब बड़े निवेश होंगे तो सरकार का टैक्स कलेक्शन ज्यादा होगा, कई कंपनियां होगी, इससे ना सिर्फ लोगों को रोजगार मिलेगा बल्कि सरकार को भी ज्यादा टैक्स मिलेगा। और जो 5 ट्रिलियन इकोनॉमिक की बात 2025 तक की जा रही है उसकी एक मजबूत आधारशिला यहाँ सामने देखने को मिल सकती है। जी।
जी अमित, आपसे सवाल है कि दिल्ली में करीब एक हफ्ते में चुनाव है और कल ही बीजेपी ने अपना घोषणा पत्र भी जारी किया था और आज बजट है, तो ऐसे में बीजेपी जो है, जो सरकार है मोदी सरकार, वो बजट को क्या मुद्दा रख सकते हैं कि दिल्ली में जब वो उस रणभूमि में उतरे तो उसको फतेह मिले?
देखिए, ये चूँकि केंद्र सरकार का बजट है और दिल्ली देश की राजधानी है, ऐसी उम्मीद नहीं की जा सकती है कि दिल्ली के लिए कोई खास इस तरह की चीजें हों, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि जिस तरह से लोगों को राहत देने की कोशिश लगातार कर रही है, चाहे वो उज्ज्वला योजना हो या बिजली सब्सिडी की बात हो या नल से जल की बात हो, सभी को आवास देने की बात हो, जो प्रोजेक्ट 2022 और 2024 तक पूरे करने हैं, उन्हें लेके सरकार जरूर इसमें कुछ नया फॉर्मूला ला सकती है जिससे लोग, लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आए, क्योंकि अभी भी लोगों को उस तरह की उम्मीदें सरकार से नहीं दिखाई दे रही कि 2022 तक वाकई हर इंसान को घर मिल सकेगा या 2024 तक नल से जल मिल सकेगा।
जी अमित।
तो सरकार का पहली प्राथमिकता सरकार के लोगों को लोगों के विश्वास को जीतना और इस बजट के जरिए क्या कुछ सरकार ऐसा लेके आती है जो लोगों के विश्वास को जीत पाती है। सबसे बड़ी समस्या जो है वो लगातार किसानों की रही है और किसान जो है जीडीपी का एक अहम योगदान है। भारत देश की बात करें तो देश जो है कृषि प्रधान देश है और कृषि एक अपने आप में एक अहम हिस्सा है। तो सबसे जरूरी है कि कृषि क्षेत्र को कैसे डेवलप किया जाए, कैसे आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि प्रधानमंत्री जो फसल बीमा योजना दी है, जो किसान बीमा योजना दी है, वो लागू जरूर हुई है, लेकिन अभी भी कई किसान और कई लोग जो है इससे वंचित हैं। लोगों के अंदर इस चीज को इस चीज को लेके जो है सरकार विश्वास नहीं पैदा कर पाई है। तो सबसे बड़ी चीज है इस बजट को लेके सरकार कैसे लोगों के अंदर विश्वास पैदा करे, क्योंकि आर्थिक मंदी की बात जो है विपक्ष ना सिर्फ लगातार उठा रहा है बल्कि देश आर्थिक मंदी से जूझ रहा है, ये सत्य है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और सरकार भी इन बातों को नकार नहीं सकती। जिस तरह सरकार लगातार कारपोरेट जगत या अन्य अन्य स्रोतों को रिबेट दे रही है, लगातार प्रयास कर रही है, लेकिन इन चुनौतियों के साथ सरकार के विकास कार्य ना प्रभावित हो, इसे भी सरकार को ध्यान में रखना होगा।
जी
तो ऐसा नहीं माना जा सकता कि सिर्फ दिल्ली के लिए सरकार कुछ लोक लुभावन चीजें ला सकती है, लेकिन लोगों को उम्मीद जरूर है कि खासतौर पर जिस महंगाई के दौर से लोग गुजर रहे हैं, शायद इस बजट से लोगों को उस, उस महंगाई से निजात मिले।
जी अमित, जी अमित,
जी।
जी गगन, मेरा सवाल आपसे है कि कल जिस प्रकार से महामहिम राष्ट्रपति का संबोधन था देश के लिए, तो वहीं विपक्ष ने उसको भी घेर लिया। मायावती ने कहा कि ये हवाई फायर है, तो इसको कैसे जनता देखती है और विपक्ष कैसे देखता है?
हाँ देखिए अभिषेक, जैसे उत्तर प्रदेश के जो हालात हैं ये आ, किसी से छुपा नहीं है, क्योंकि लगातार यहाँ पर बेरोजगारी बढ़ रही है। कई ऐसी रियल एस्टेट तो बिल्कुल अब निचले स्तर पर है, क्योंकि जब से मोदी सरकार ने रेरा आ, का एक प्रावधान लाए हैं तब से जो जो बिल्डर्स थे उनमें डर आया है, तो उन्होंने अपना इस इंफ्रास्ट्रक्चर से, जो रियल एस्टेट इंफ्रास्ट्रक्चर से दूरी बना ली है। आम आदमी लोन नहीं ले पा रहा है क्योंकि उसको इतना टैक्स, इतना ब्याज पड़ रहा है, महंगा है, घर नहीं बना पा रहा है, लोगों की जेब में पैसा नहीं है, बेरोजगारी बढ़ रही है, तो खपत कम है। यानी कि जो कुछ पिछले कुछ समय से जीडीपी ग्रोथ करीब एक दशक से नीचे गया है, तो राजनीतिक पार्टियां भी वो देख रही हैं और इसी चलते मायावती ने जिस तरह से सरकार पर, मोदी सरकार पर बजट के आने से पहले ही हमला बोला है, वो वो वही चीज़ चीज़ें देखते हुए बोला है, क्योंकि लगातार बेरोजगारी का स्तर बढ़ा है। पिछली जितनी भी सरकारी नौकरी निकली है वो भी उतना, क्योंकि हर सरकारी नौकरी कोर्ट तक पहुंच जाती है, उसका परिणाम नहीं आ पाता है।
जी
प्राइवेट सेक्टर में नौकरी है नहीं, खपत हो नहीं रही है, आम आदमी के जेब में पैसा है नहीं, बेरोजगारी बढ़ रही है। कृषि कृषि में भले ही सरकार ने काफ़ी प्रयास किया हो कृषि व्यवस्था को सुधारने में, लेकिन लगातार जो मौसम की एक मार होती है उससे किसान बर्बाद हो रहा है।
जी गगन,
उसके चलते मायावती ने यही कहा, मोदी सरकार को घेरा है कि सब हवाई बाजी हो रही है, कोई भी जमीनी स्तर पर काम नहीं हो रहा है।
जी गगन, तो गगन और अमित, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। आगे बढ़ेंगे, आपको बता दें कि आपको बता दें कि सरकार कुछ ही समय में अपना बजट पेश करने जा रही है। मोदी सरकार 2.0 का ये पहला बजट है। इस बजट से लोगों को काफी उम्मीदें हैं। तो आप ये दो तस्वीरें देख सकते हैं कि पहली तस्वीर में आप निर्मला सीतारमण जो दूसरा बजट लेकर, जिसे पोथी भी कहा जाता है, और साथ ही साथ उसको लेकर अपनी पूरी टीम के साथ खड़ी है, जो करीब 10 से 12 लोगों की टीम है जिन्होंने बजट तैयार किया है, उनके साथ निर्मला सीतारमण मौजूद है। तो वही दूसरी तस्वीर आप ये देख सकते हैं कि वित्त राज्य मंत्री जो पूजा अर्चना करने के बाद मंत्रालय पहुंचे और अपनी टीम के साथ मिले। तो ऐसे में ये बजट कहीं ना कहीं जिस प्रकार से जनता जिसका पूरा इंतजार कर रही, तो वहीं जो मंत्रालय है और जो मंत्री हैं, इन लोगों के अंदर भी कहीं ना कहीं वो थोड़ा बहुत एक संदेह जरूर है कि हम जनता की उम्मीदों पर खरा उतर पाएंगे या नहीं, क्योंकि सबके अंदर वो रहता है कि जो हर तबका है उस हर तबके की सोच को, उसके जो उनकी चाह है उसको पूरा किया जा सके इस आम बजट से। तो ऐसे में इस आम बजट पे पूरे देश की जनता की निगाहें टिकी हुई हैं।